जय माता दी। मेरे चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। चेहरे पर दाग धब्बे हैं या हल्के हल्के ब्राउन निशान महसूस होते हैं या हल्के हल्के ब्राउन कलर के तिल महसूस होते हैं, जो कि दूर से महसूस नहीं होते हैं और इस तरीके से जब आप शीशे के एकदम करीब से देखते हैं तो लगता है कि ब्राउन कलर के तिल हो गए हैं। तो वो एक एज बढ़ने के साथ साथ होने लगते हैं और इस तरह के स्पॉट्स या कभी धूप में जाने के कारण जैसे थोड़ा सा ब्राउननेस आती है फेस के ऊपर या ब्लैक कहीं कहीं पे स्पॉट्स या धब्बे महसूस होने लगते हैं। तो इन सबको स्थायी रूप से हम दूर कैसे कर सकते हैं, मैं आपको आज की वीडियो में बता रही हूँ। आप सभी से रिक्वेस्ट है, प्लीज़ पूरी वीडियो देखिएगा, बहुत छोटी सी वीडियो है। अगर पहली बार चैनल पे आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, सब्सक्राइब करना एकदम फ्री है। तो देखिए, अभी मेरा फेस एकदम धुला हुआ है। वैसे मेरे फेस पे आप देख सकते हैं किसी तरह का कोई भी स्पॉट नहीं है, ना तो कोई दाग धब्बे हैं। लेकिन जो मैंने आपको समस्या बताई, दाग धब्बे लग रहे हैं ब्राउन, ब्लैक या वाइट से और तिल जैसे महसूस हो रहे हैं, तो उसके लिए मैं आपको बता रही हूँ क्या करना है। और पूरा देखिएगा प्लीज़, स्किप मत करिएगा इसको बिल्कुल भी। तो देखिए, ये बिल्कुल जरा सा आलू का टुकड़ा है, जो थोड़ा सा लंबा आलू बना होता है उसका इस तरह से टुकड़ा आप काट लीजिए। और इस टुकड़े को आपको सबसे पहले इस तरीके से एक फ्लॉक की हेल्प से इसको इस तरीके से इसमें छेद कर लेने हैं। और छेद ये हमें इसलिए करने हैं कि इसके ऊपर से हम जो भी मटेरियल डालेंगे वो इसके अंदर तक जा सके, साथ ही आलू का रस भी निकल के बाहर को आ सके, क्योंकि अभी हमें इसमें रस नहीं निकालना है। वैसे हम रस यूज करते हैं मगर इसमें हमें रस नहीं निकालना, ये हमें आलू ही डायरेक्ट अपने फेस पे अप्लाई करना है। तो देखिए, ये तो हुआ आलू, और ये आप देख सकते हैं नींबू का बिल्कुल जरा सा टुकड़ा मैंने लिया है, ये चौथाई से भी कम है क्योंकि इससे ज़्यादा ज़रूरत नहीं है। तो इसको आप देखिए, इसमें से जितनी भी बूंदें निकलेगा धीरे धीरे करके, अभी देखिए चार पांच बूंद मैंने इसमें डाला है। और साथ ही अब हम इसके ऊपर डालेंगे लगभग एक चुटकी हल्दी। तो देखिए, ये मैंने एक चुटकी इसके ऊपर हल्दी डाली है। और ये लेकिन हल्दी कभी भी सेंसिटिव स्किन वालों को नहीं लगाना है, और ये आपको अपने पूरे फेस के ऊपर अच्छी तरीके से मलना है और धीरे धीरे इसको अप्लाई करना है। किधर से किधर को घुमाना है आप देखते रहिए वीडियो, मैं आपको बता रही हूँ। तो देखिए, जब भी आप यहाँ पे लगाएंगे, सबसे पहले आपको यहीं पे लगाना, क्योंकि ये एरिया थोड़ा सा ज़्यादा डार्क होता है हर किसी का। तो यहाँ पे आपको ऐसे मलना है। फिर यहाँ इधर नीचे से आप ऊपर को ले जाएंगे।
और ये मलते हुए जब भी आपको हल्का सा ड्राई फील होगा तो आप इसी फ्लॉक की हेल्प से इसको फिर से इस तरीके से इसमें छेद करेंगे ताकि आलू का अंदर का रस बाहर निकल सके। साथ ही ये जो आपने नींबू का टुकड़ा लिया है, इसको भी आप इसमें ऐसे निचोड़ेंगे और इसको आपको पूरे फेस के ऊपर अपने मलना है करीब पाँच। तो देखिए पाँच मिनट तक इसको लगातार ऐसे मलना है और उसके बाद में आप इसको आंखों के अपने आसपास भी बहुत हल्के हाथों से मलेंगे, क्योंकि ये आलू है और नींबू है तो इसको आंखों के आसपास लगाना बिल्कुल भी मना नहीं है। और जो अगर आपके आंखों के आसपास डार्क सर्किल होंगे, काले निशान होंगे, काले घेरे होंगे, तो वो सब भी इससे ख़त्म हो जाएंगे। इसको मलने के बाद में आपको पाँच मिनट ऐसे ही छोड़ देना है और उसके बाद में आपको अपने फेस को धोना है। मैं भी आपको बताऊंगी। इसको आपको अपनी पूरी गर्दन तक अप्लाई करना है और गर्दन भी यदि आपकी काली हो रही है या गर्दन में आपको लग रहा है कि गंदगी जमी हुई है, जैसे छोटे बच्चों के ही जम जाती है, तो उसमें भी आप इसको मल सकते हैं और बहुत जल्दी आपकी काली गर्दन को ये साफ़ कर देगा। आप पाँच मिनट हमें छोड़ना है। तो देखिए अभी पाँच मिनट हो चुके हैं और जो भी गीलापन था, यानी कि जो आलू और नींबू का रस था, पूरा स्किन के अंदर जा चुका है। अब फेस को हम धोएंगे। देखिए अभी फेस को धो लिया, आप देख सकते हैं फेस अंदर से ग्लो कर रहा है। इस तरीके से अगर नियमित आप इसको करेंगे तो आपके फेस के सारे दाग धब्बे खत्म हो जाएंगे और साथ ही जो आपके डार्क सर्किल होंगे, आंखों के आसपास काले घेरे होंगे, वो एकदम ख़त्म हो जाएंगे। अगर आपकी गर्दन काली हो रही है किसी भी कारण से तो एकदम साफ सुथरी हो जाएगी। तो अगर आपको ये वीडियो समझ में आया है, पसंद आया है, तो प्लीज़ इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा। नमस्कार, धन्यवाद।